नमस्कार, आज हम नीट का एल्केन चैप्टर पढ़ेंगे। एल्केन चैप्टर पढ़ने के पहले हम ये समझते हैं कि एल्केन का हमारा जनरल लाइफ में क्या यूज है, कैसे हम लोग एल्केन को अपनी लाइफ में यूज करते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है कि इतना ज़्यादा एल्केन की हम स्टडी करते हैं। तो थोड़ा सा समझते हैं कि एल्केन का रोल क्या है। क्रैकिंग, एल्केन का हम क्रैकिंग करते हैं, ठीक है ना। क्रैकिंग क्या होती है और क्या यूज है वो थोड़ा डिस्कस करते हैं, थोड़ा वीडियो के थ्रू आपको समझाता हूँ, ठीक है। जैसे हमारे पास ये डिफरेंट एल्केन है, है ना, अलग अलग चेन के एल्केन है, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane, इनकी चेन लेंथ अलग अलग, कोई छोटा चेन है कोई बड़ा चेन है। ये छोटे वाले जो एल्केन है ना, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, ये वोलेटाइल होते हैं और इजी टू इग्नाइट, आसानी से आग लगाई जा सकती है, आसानी से फ्यूल में कन्वर्ट किया जा सकता है। इसको हम ईंधन की तरह यूज करते हैं। लेकिन ये जो बड़े हाइड्रोकार्बन है, अस्सी कार्बन वाले, इसमें आसानी से आप फ्यूल की तरह यूज नहीं कर सकते, तो ये लेस यूजफुल है, ठीक है ना। और ये छोटे वाले हाइड्रोकार्बन कहाँ यूज करते हैं? प्लेन में, कार में, एज ए फ्यूल गाड़ियों में, घर को गर्म रखने में, यानी एज ए फ्यूल हम इसको बहुत इंपॉर्टेंट यूज करते हैं, पूरी दुनिया में यूज होता है। तो स्मॉल चेन हाइड्रोकार्बन जैसे ये हमारा ब्यूटेन है, है ना, इनकी बड़ी इंपॉर्टेंस है अपने लाइफ के अंदर। तो इंपॉर्टेंट हाइड्रोकार्बन कौन सा हुआ? छोटे वाले हुए ना हमारे लाइफ में, छोटे वाले, बड़े वालों का इतना यूज नहीं है। जैसे ये बड़ा हाइड्रोकार्बन है, हमको इतना यूज नहीं है, हमको छोटा वाला चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको क्रैक कर देंगे, बड़े को छोटे में कन्वर्ट कर देते हैं, और उन छोटों को हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं एज ए फ्यूल। तो मेनली जो आप देखते हो ग्लोबल के अंदर पेट्रोलियम इंडस्ट्री है, ये अपना जो डीजल्स वगैरह आते हैं, मोमबत्ती बनती है, बहुत सारे प्लास्टिक्स बनते हैं, ड्रग्स के अंदर यूज होता है। तो लोअर एल्केन का काफी इंपॉर्टेंस है हमारी जिंदगी के अंदर, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं कि एल्केन कैसे बनाया जाता है, हमारे नीट के सिलेबस में कैसे उसको पढ़ाया जाता है। तो पहले हम नीट सिलेबस के अकॉर्डिंग एक ब्रीफ में थ्योरी बताऊंगा आपको एल्केन की, वो पढ़ेंगे, फिर अपन क्वेश्चंस करेंगे, फिर मैं आपके उसके कुछ टेस्ट के अलावा कुछ एडवांस कॉन्सेप्ट भी आपको बताऊंगा। तो शुरू करें फिर नीट की तैयारी के लिए पहला चैप्टर हमारा एल्केन। ये जो ऑक्टेन नंबर होता है ना, ऑक्टेन नंबर में बेसिकली क्या यूज होता है, एक ये होता है आइसो ऑक्टेन। आइसो ऑक्टेन मतलब टू टू फोर ट्राईमिथाइल पेंटेन, इसको बोलते हैं आइसो ऑक्टेन, और इसको बोलते हैं हम नॉर्मल ऑक्टेन। तो आइसो ऑक्टेन जो है इसकी वैल्यू कितनी लेते हैं, सौ, हंड्रेड, और ये नॉर्मल ऑक्टेन कितनी लेते हैं, जीरो। तो ये कितना परसेंट है उसके अकॉर्डिंग ऑक्टेन नंबर होगा। अगर ये हंड्रेड है, ये जीरो है, इसका मतलब इसका ऑक्टेन नंबर कितना हुआ, हंड्रेड हुआ, है ना। अब ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मान लो ऑक्टेन नंबर नाइनटी है, तो ऑक्टेन नंबर नाइनटी का मतलब क्या हुआ कि ये नाइनटी है और ये टेन है। ऐसे ऑक्टेन नंबर एटी का मतलब क्या हुआ, ये एटी है, ये ट्वेंटी है। ऑक्टेन नंबर सिक्सटी का मतलब क्या हुआ, ये सिक्सटी है, ये फोर्टी है। इस तरीके से हम ऑक्टेन नंबर को डिटरमाइन करते हैं। चलिए नीट का एल्केन चैप्टर स्टार्ट करते हैं। थोड़ा आज मेरी तबीयत भी थोड़ी गड़बड़ है तो थोड़ा आराम से पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, इसमें मैंने क्या किया है, आपको ये पीडीएफ है ना मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा। ये सारे नोट्स एक तरफ रखे हैं और एक कॉलम मैंने अलग से बना लिया है, यानी इस जगह मैं लिखूंगा ना, एकदम शॉर्ट नोट्स बनाएंगे हम, आपको मेरे साथ साथ वो नोट्स बनाने हैं। तो आप भी एक पेज ले लो, है ना, ताकि अपन आराम से कर पाए ना। जैसे स्टार्ट करते हैं एल्केन, पहले थ्योरी पढ़ते हैं इसका। एल्केन को क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन।
सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मतलब alkane is known as saturated hydrocarbon. Saturated hydrocarbon का मतलब क्या होता है बताओ भाई? मतलब उसमें कोई पाई बॉन्ड नहीं है, है ना। जैसे अगर मैं आपको ये बोलूं कि ये हमारा एल्केन है, इसमें सिर्फ सिग्मा बॉन्ड है ना, तो जहां पे पाई बॉन्ड नहीं है उसको हम क्या बोलते हैं? Saturated hydrocarbon. एक और इंपॉर्टेंट चीज है, alkane is also known as paraffins. इसको पैराफिन्स बोलते हैं। पैराफिन्स क्यों बोलते हैं? एल्केन्स स्टेबल होते हैं नेचर में सब। एल्केन, एल्कीन और अल्काइन अगर तीनों देखोगे ना तो नेचर में सबसे ज्यादा कौन मिलता है? एल्केन। स्टेबिलिटी ऑर्डर पहले एल्केन की होती है, फिर एल्कीन की, फिर एल्काइन की, है ना भाई। एल्केन के सिग्मा तोड़ के पाई बॉन्ड बनते हैं ना, तो अगर एल्केन सबसे स्टेबल है तो नेचर में सबसे ज्यादा एल्केन मिलता है। और वो स्टेबल होने की वजह से पैराफिन्स मतलब उसकी रिएक्टिविटी कम होती है, वो कम रिएक्टिव है, लेस रिएक्टिव है, तो उसको बोलते हैं पैराफिन्स। तो पहला वर्ड अपने नोट्स में लिखो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, दूसरा लिखो पैराफिन्स। एल्केन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two, यही होता है ना। जैसे एन की वैल्यू वन रखते हैं तो क्या बनता है? मीथेन। टू पे क्या बनता है? ये इथेन, और थ्री पे क्या बनता है? ये प्रोपेन। ऐसे ही बनता है ना ये, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अच्छा, इन दोनों को क्या बोलेंगे? अगर मैं मीथेन से इथेन में जा रहा हूं तो क्या चेंज हो रहा है, कितने कार्बन बढ़ रहे हैं? अगर मीथेन से इथेन गया तो एक कार्बन बढ़ा, कितने हाइड्रोजन बढ़े? इसमें चार हाइड्रोजन है, इसमें छह हाइड्रोजन है, चार से छह हुए, क्या मतलब हुआ इसका? दो हाइड्रोजन बढ़े। तो कितना कंसेक्यूटिव मेंबर में कितने का डिफरेंस आ रहा है? सी एस टू। तो अगर मैं नेक्स्ट बनाने को बोलूंगा कि एन इक्वल टू फोर पे बनाओ, तो प्रोपेन और ब्यूटेन में कितने कार्बन बढ़े? एक। कितने हाइड्रोजन बढ़े? दो। तो इनमें भी डिफरेंस कितना आएगा? सी एस टू का। इनको क्या बोलते हैं? होमोलोग्स। होमोलोग्स का मतलब क्या होता है? Same functional group and consecutive member है डिफरेंस ऑफ सी एस टू। यानी अगर आप एक एल्केन से ऊपर का एल्केन जाओगे तो कितने कार्बन बढ़ेंगे और हाइड्रोजन दो, C S two, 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 ऐसे बढ़ते जाएंगे। तो इनको बोलेंगे होमोलोग। वन टू होमोलोग है, ऐसे ये टू थ्री भी होमोलोग है, थ्री फोर भी होमोलोग है, ये सब कंसेक्यूटिव मेंबर होमोलोग्स है। या मैं ये भी बोल सकता हूं कि मॉलिक्यूलर वेट कितने से बढ़ेगा? मॉलिक्यूलर वेट फोर्टीन से बढ़ता है। यानी अगर मीथेन का मॉलिक्यूलर वेट से अगर हम इथेन जाएंगे तो कितना मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज हुआ? फोर्टीन। और इस ऐसे ही टू से थ्री गए तो कितना बढ़ा? फोर्टीन। थ्री से फोर में कितना बढ़ा? फोर्टीन। फोर्टीन के मल्टीपल में ऐड होता है। एक और खास बात है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है नीट में एकदम टफ पूछना था, ऐसे पूछ सकता है, क्या वन और फोर होमोलोग हैं? क्या वन और फोर होमोलोग हैं? बताओ।
होमोलोग में सी एस टू का डिफरेंस होता है, मल्टीपल ऑफ सी एस टू। तो क्या वन और फोर होमोलोग्स हैं? Yes they are homologues. Homologue मतलब कंसेक्यूटिव मेंबर है, मीथेन से ethane, propane, butane, pentane, hexane, ऐसे होता है। एक से दूसरे मेंबर में फोर्टीन सी एस टू का फर्क आएगा, लेकिन ये सारे एक दूसरे के आपस में क्या है, होमोलोग्स हैं, है ना, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। और एल्केन के बारे में क्या खास बात है, इन सब कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है बताओ भाई। इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3, sp3। तो अगर मैं पूछूं कि यहां पे कितने कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, फोर कार्बन sp3। यानी लीनियर एल्केन में जितने कार्बन होंगे सबकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, sp3। एक डेटा आप याद रख सकते हो, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये जो सीसी बॉन्ड है इसकी बॉन्ड एनर्जी अप्रोक्सीमेटली कितनी होती है। तो आप अप्रोक्सीमेटली ध्यान रखो, वैसे तो 80 टू 85 किलो कैलोरी होती है, आप रफली ध्यान रख लो 100 किलो कैलोरी पर मोल के आसपास अप्रोक्सीमेटली डेटा है, है ना। वो आपको राउंड ऑफ करके पूछ सकता है कि एक कार्बन कार्बन जो हमने इतनी पूरी Organic Chemistry पढ़ ली, हमें ये तो पता होना चाहिए ना कार्बन कार्बन की बॉन्ड एनर्जी कितनी होती है। बॉन्ड एनर्जी होती है उसकी 100 किलो कैलोरी पर मोल, प्लस ये टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल है, sp3 हाइब्रिडाइज है, ठीक है, ये बेसिक चीजें हैं। तो ये हमने पहला पढ़ा। तो साइड में आप नोट्स में लिख लो कि carbon are sp3 hybridise. Next point क्या लिखोगे, कार्बन कार्बन की रफली बॉन्ड एनर्जी कितनी होती है, 100 किलो कैलोरी पर मोल। एग्जैक्टली जाना है तो अस्सी पिचासी के आसपास होती है। बॉन्ड लेंथ कितनी होती है, वन पॉइंट कार्बन कार्बन की 1.5 के आसपास आंगस्ट्रॉम, ठीक है ना। ये आपके बुलेट पॉइंट्स अलग से आप बनाते जाओ, ये पेपर पे सब लिखे हुए होने चाहिए इतने पॉइंट्स, 1 2 3 होमोलोग्स 4 5 6, 6 पॉइंट हो गए, ठीक है। नोट करें। आपको फास्ट लग रहा हो तो वीडियो पॉज कर लेना, फिर आगे वीडियो देखना, है ना, इसी स्पीड में देखने की जरूरत नहीं है। स्लो लग रहा हो फास्ट कर लेना। तो फास्ट वाले क्या करेंगे, जिनको फास्ट लग रहा है वो पॉज करेंगे। चलो इसमें डायरेक्ट फर्स्ट सेकंड प्रिपरेशन आ गया। चलिए अब शुरू करते हैं method of preparation of alkane, <clears throat> कि एल्केन को बनाना कैसे, हाउ टू प्रिपेयर एल्केन, है ना। तो पहला मेथड है डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या, रिमूवल ऑफ CO2। वही अपना एक पेज पे अपन बुलेट पॉइंट बनाएंगे, ठीक है। तो इसको अपन कैसे कर रहे हैं, बेसिकली जैसे ये एक सॉल्ट है, इसमें NaOH O कैल्शियम ऑक्साइड डाला तो CO2 निकल के एल्केन बन जाएगा। जैसे अपन एक एग्जांपल ले लें कि सपोज करो मैंने आपको दिया इथेनॉइक एसिड, इसमें NaOH calcium oxide and heat, तो ये CO2 निकल के क्या बनेगा, मीथेन। बताओ कार्बन बढ़ रहा है कार्बन कम हो रहा है? कार्बन कम हो रहा है ना। इसमें अगर N कार्बन है, N is number of carbon, तो बताओ प्रोडक्ट में कितने कार्बन होंगे? प्रोडक्ट में होंगे एन माइनस वन, एक कम हो जाएगा ना। जैसे यहाँ देखो, यहाँ इसमें सॉल्ट में कितने कार्बन है हमारे पास? थ्री कार्बन, तो प्रोडक्ट में कितने होंगे? दो कार्बन, एक कम हो जाएगा। CO2 इवॉल्व होता है ना, CO2 किसमें कन्वर्ट हो जाता है? कार्बोनेट में। एक कार्बन कहां गया? CO2 में गया, वो आगे कार्बोनेट बना लिया। इसमें कितने कार्बन है? दो, तो सोडा लाइम के बाद इसमें कितने हो जाएंगे? एक। सोडा लाइम को चूना रिएक्शन भी बोलते हैं, चूना लगाना है ना। ये बहुत फेमस इसलिए है कि ये एक इजीली अवेलेबल रॉ मटेरियल है, काफी सस्ता रॉ मटेरियल है और आसानी से रिएक्शन हो जाती है। तो it is also known as चूना रिएक्शन। तो पहला मेथड क्या सीखा? चूना लगाना सीखा हमने, ठीक है। सेकेंड, सेकेंड है हमारा कॉल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक सिंथेसिस या कॉल्बे इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन। इसमें क्या करते हैं, सॉल्ट ऑफ एसिड को इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो एल्केन बन जाता है, है ना। इसके बुलेट पॉइंट बना लें, ठीक है। तो होता क्या है <clears throat> भाई, आपने एक सॉल्ट, भाई नेट ऐसे समझो, ये इलेक्ट्रोलाइज हो गया, यहां से CO2 निकल गया तो ये बना आर डॉट, और आर डॉट डाइमर बना के क्या बनाएगा हमारे पास, एल्केन बन जाएगा। प्रोडक्ट तो हम ऐसे बना सकते हैं ना। अब मैकेनिज्म कैसे होता है, एनोड पे होगा इसका ऑक्सीडेशन, यानी पहले अपन एनोड पे ऑक्सीडेशन करेंगे। ऑक्सीडेशन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये जो CO2 माइनस है ना, इसने एक इलेक्ट्रॉन दिया, ऐसा समझ लो आप एक इलेक्ट्रॉन दिया, ये डॉट बना, इस डॉट ने यहां से CO2 निकाला तो ये बना CH3 डॉट, और ये डायमराइज हो गया, इसमें कन्वर्ट हो गया, है ना। तो पहले CO2 माइनस से इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ तो वो डॉट बन गया हमारा, वो डॉट बना, उसने CO2 निकाला तो CH3 डॉट बना, और CH3 डॉट डायमराइज करके इथेन बन गया। यानी नेट रिएक्शन में कैसे हो रहा है, अगर मैं आपको ये दे दूं प्रोपेनोइक एसिड और आपको बोलूं कि इसका अपन इलेक्ट्रोलिसिस करें, पहले NaOH डाल के सॉल्ट बना लें, फिर इलेक्ट्रोलिसिस करें, तो नेट क्या हो रहा है, ये CO2 निकल के यहां एक रेडिकल बनेगा और फिर वो डायमर, डायमर मतलब क्या, दो मॉलिक्यूल जुड़ जाएंगे, तो ये बन जाएगा इथेन, ऐसे बनेगा ना ये, है ना। तो नेट क्या होता है, जो सॉल्ट लिया ना उसके एसिड के अलावा जो दो कार्बन है वो डायमराइज करके ये बन जाएगा हमारे पास, ठीक है। अच्छा, एनोड पे ऑक्सीडेशन हुआ और यहां से जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ वो कहां गया, कैथोड पे, इलेक्ट्रॉन कैथोड पे गया। तो इलेक्ट्रॉन और Na प्लस की रिएक्शन से क्या बनेगा, Na बनेगा, और ये Na मेटल वाटर से रिएक्ट करके NaOH बनाएगा। NaOH मतलब सॉल्यूशन कैसा बनेगा, बेसिक। तो बताओ जैसे जैसे कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन होती रहेगी वैसे वैसे हमारा प्रोडक्ट कैसा बनेगा बताओ, प्रोडक्ट किस मीडियम में बनेगा? Product is obtain in basic medium, है ना। अच्छा, अगर मैं आपको बोलूं कि सॉल्ट ऑफ एसिटिक एसिड का इलेक्ट्रोलिसिस कर दो, इसका इलेक्ट्रोलिसिस करो तो ये CO2 निकल के डॉट बनेगा और ये डायमराइज होके क्या बनेगा, इथेन। तो सबसे छोटा एल्केन अपन इलेक्ट्रोलिसिस में कौन सा बना सकते हैं, इथेन। हम इससे छोटा नहीं बना सकते, हम H नहीं ले सकते, H डॉट हाईली अनस्टेबल, वो आसानी से नहीं बनता है। तो ये बेसिक मीडियम में बनेगा। दूसरा हम बोल सकते हैं methane can not be prepared by this method. क्या हम इस मेथड से मीथेन बना सकते हैं? मीथेन नहीं बना सकते। और जैसे जैसे रिएक्शन आगे जाएगा, रिएक्शन का पीएच क्या होगा, इंक्रीज। पीएच क्यों बढ़ रहा है? बेसिक मीडियम हो रहा है ना, पीएच बढ़ता जाएगा। तो ये बुलेट पॉइंट हो गया हमारे इसके कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस के, ठीक है। तो अब तक हमने कितने प्रिपरेशन पढ़ लिए? दो। एक हमने पढ़ लिया, पहला हमने पढ़ा सोडा लाइम चूना रिएक्शन, जिसमें एक कार्बन कम हो जाता है। दूसरा हमने क्या पढ़ा? दूसरा हमने पढ़ा कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, इसमें क्या होता है, CO2 निकल के डॉट बनता है और डायमराइज कर जाता है, है ना। इसमें एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीडेशन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, और कैथोड पे क्या होता है, कैथोड पे रिडक्शन, और साइड में क्या बन जाता है, NaOH and H2 बन जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, थर्ड पे जाते हैं। अच्छा, इसमें एक काम कर सकते हो, ये एक्टिव मेटल वाटर के साथ कैसे H2 गैस दे रहा है वो अभी आप मेरा ये वीडियो देखो, इसमें इस एनिमेशन में देखो कि कैसे सोडियम जब वाटर में डालते हैं, देखो मैंने इस पॉन्ड में डाला तो कैसे H2 गैस इवॉल्व हुई। बहुत ज्यादा सोडियम डालोगे तो एक्सप्लोसिव होगा।
अब हम लोग ये रिएक्शन थोड़े से बड़े लेवल पे करेंगे, थोड़ा बड़ा ब्लास्ट करेंगे इस पॉन्ड के अंदर, और आपको एक H2 गैस का बादल नजर आएगा।
चलिए आगे करते हैं फिर, और प्रिपरेशन कैसे करना है एल्केन का। एक और एल्केन का फेमस मेथड है reduction of alkyl halide. Reduction कैसे करना है, यहां अपन बुलेट पॉइंट लिखेंगे। एक तरीका तो ये है कि ये सी एच थ्री बी आर है ना, इसकी जगह पे हमको क्या लेके आना है बताओ, एच। एक तो आप मेटल एसिड से ला सकते हो, जब भी आप मेटल एसिड डालोगे तो क्या होगा, मेटल इलेक्ट्रॉन देगा ना, तो यहाँ एच बी आर इलेक्ट्रॉन के साथ एच प्लस रिएक्ट करके एल्केन बन जाएगा। थोड़ा और इजी समझो, या अपन कोई रिड्यूसिंग एजेंट डाल दे, हाइड्राइड देने वाला डाल दें, फ्री मीथेन बन जाएगा। तो आपको जब भी हैलाइड से एल्केन जाना हो तो आप एक तरीका है, आप तो यूज करो ये एल एच वगैरह यूज करो, या फेमस मेथड है जिंक एचसीएल यूज करो। इसका अगर मैकेनिज्म जानना है कैसे होता है, तो पहले जिंक के दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, उसने किया अटैक, तो ये बना कार्बन आयन और HCl से लिया एसिड, मीथेन बन गया। तो जब भी मेटल एसिड होगा ना, रिडक्शन होंगे, Br की जगह पे H लगा दो या रिड्यूसिंग एजेंट डाल दो, Br की जगह H लगा दो, तो हम रिडक्शन से एल्केन बना सकते हैं। एक और सबसे फेमस रिएक्शन है वुर्ट्ज़ रिएक्शन, ठीक है। वुर्ट्ज़ में कैसे बनाते हैं, हैलाइड सोडियम ड्राई ईथर लेते हैं तो ये NaBr बन के एल्केन बन जाएगा, NaBr NaI लेके एल्केन बन जाएगा, ठीक है। तो हमने पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड को हिट किया। अब ये एक्चुअल में रिएक्शन क्या हुई वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें मिथाइल क्लोराइड को सोडियम मेटल से जब हिट किया in presence of dry ether as a solvent, तो प्रोडक्ट क्या बनता है, ईथेन। और इस पूरी रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम, इस रिएक्शन को बोलते हैं वुर्ट्ज़ रिएक्शन। तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में कुछ खास बातें हैं ना। पहली खास बात क्या है कि इस मेथड से आप मीथेन नहीं बना सकते, यानी आप मीथेन प्रिपेयर नहीं कर सकते क्योंकि मैकेनिज्म डायमराइजेशन होता है ना, मीथेन नहीं बना सकते। और higher alkane, alkane having higher and symmetrical, मतलब आप इजी ऐसे समझो कि इवन कार्बन होंगे ना, ये हाई यील्ड में बनेगा। कौन सा? इवन कार्बन हाई यील्ड में बनेगा। ऑड कार्बन जो होगा वो लो यील्ड में बनेगा। क्यों बनेगा उसको समझने के लिए ये एग्जांपल समझते हैं। अगर मैं आपको दो हैलाइड दे दूं, R one B R and R two B R, और बोलूं कि इनका वुर्ट्ज़ करो, कितने प्रोडक्ट बनाओगे बताओ दो हैलाइड से? तो आप क्या करोगे, यहां पे सोडियम से इलेक्ट्रॉन आएगा, एक बनाओगे आर वन डॉट, एक बनाओगे आर टू डॉट। तो एक R one R one dimerize किया, एक R two R two dimerize किया, एक R one R two dimerize किया। तो दो डिफरेंट हैलाइड से बताओ कितने एल्केन बनते हैं, दो डिफरेंट हैलाइड से कितने एल्केन बनते हैं, तीन एल्केन बनते हैं। ये बात समझ गए, ठीक है ना। तो जैसे ये एग्जांपल दे रखा है कि इथाइल एंड मिथाइल आयोडाइड लिया तो दो रेडिकल बनेंगे, C S three dot E T dot, है ना। अब सी एस थ्री डॉट से एक हमारा पास ये बन गया, ई टी डॉट से हमारे पास ये बन गया, इन दोनों के डायमराइजेशन से ये बन गया, तीन प्रोडक्ट बन गए। अब आपको समझ में आया कि वुर्ट्ज़ में ये हाई यील्ड में क्यों बनता है इवन। अगर मैं बोलूं कि ये बनाना है आपको इवन, तो आप इसके लिए क्या रिएक्टेंट यूज करोगे, ये हैलाइड यूज करोगे, यानी एक ही हैलाइड से ये बनेगा। अगर मैं बोलूं कि ऑड वाला बनाना है तो आपको कितने रिएक्टेंट लेने पड़ेंगे, दो रिएक्टेंट लेने पड़ेंगे।
अब बताओ कि अगर मैं इसका वुड्स करता हूं तो सिर्फ ये प्रोडक्ट बनता है, यानी एक ही प्रोडक्ट बन रहा है, तो मतलब हाई यील्ड में बनेगा। इसको बनाने के लिए दो हैलाइड यूज करेंगे तो ये प्रोडक्ट बनेगा, ये तीन में से एक बनेगा। अभी हमने क्या डिस्कस किया था कि दो हैलाइड से तीन प्रोडक्ट बनते हैं, ये तीन में से एक बनेगा, तो इसकी परसेंट यील्ड क्या आएगी, कम आएगी। तो ये जो लिखा है ना, इसका बेसिकली मतलब इतना ही है कि अगर कोई भी वुड्स रिएक्शन एक हैलाइड से कर रहे हो तो हाई यील्ड यानी अच्छी मात्रा में प्रोडक्ट बनेगा, और अगर दो अलग अलग हैलाइड से कर रहे हो तो वो लो यील्ड में बनेगा। ये बात समझे आप? ठीक है, चलो आगे बढ़े वुड्स में। ये इसका एक मैकेनिज्म प्रपोज्ड है इसका, ये और free radical and ionic, free radical ज्यादा डोमिनेटिंग मैकेनिज्म है। पहले इलेक्ट्रॉन आएगा, एस ब्लॉक एलिमेंट जहां भी हो ना इलेक्ट्रॉन ले आओ, उस इलेक्ट्रॉन का अटैक तो बना ईटी डॉट, फिर ईटी डॉट ईटी डॉट क्या करेगा, डाइमराइज। तो इसको बोलेंगे हम क्या हो गया, ये वुड्स रिएक्शन हो गया। अब आप एक काम करो, बुलेट पॉइंट में कुछ एग्जाम्पल लिख लो फटाफट। यानी अगर मैं आपको ETCl का वुड्स दे दूं तो आप क्या बनाओगे, ET डॉट डाइमराइज होके ब्यूटेन। अगर मैं आपको साइक्लोहेक्साइल का वुड्स दे दूं, डी मतलब ड्राई ईथर, पहले बनेगा रेडिकल, इसका डाइमर बनाओ, जोड़ दो दो मॉलिक्यूल, ये बनेगा एल्केन, है ना। ऐसे ही आपको मैं ये हैलाइड दे दूं सोडियम ड्राई ईथर, तो पहले आप ये बनाओगे फ्री रेडिकल, इसका डायमराइजेशन कर दो। अगर मैं आपको ये हैलाइड दे दूं और बोलूं कि इसका आप वुड्स रिएक्शन करो, तो बताओ आप क्या क्या बनाओगे। आप वुड्स रिएक्शन करोगे तो एक बनाओगे इथेन, एक साइक्लोहेक्साइल, साइक्लोहेक्साइल, एक इन दोनों की रिएक्शन कर दो आपस में, है ना, तो तीन प्रोडक्ट बना लोगे। एक बार लिखो आप, है ना, साथ ही साथ लिखो। तो ये हो गया हमारा वुड्स। फास्ट लग रहा हो तो वीडियो पॉज करके आराम से लिख लेना। चलो और कैसे बना सकते हैं रिग्नार्ड। रिग्नार्ड जो है ना, इस पे आर पे माइनस है, यानी ये कैसे काम करता है, it will act as a base. तो अगर मैं आपको रिग्नार्ड दे दूं, इसके साथ कोई भी हाइड्रोजन है ना, सोनम एक्स याद रखो आप, सोनम एक्स। सोनम एक्स का मतलब क्या, सल्फर से लगा हुआ एच, ऑक्सीजन से लगा हुआ एच, नाइट्रोजन से लगा हुआ एच, एक्टिव मिथिलीन से लगा हुआ एच, हैलोजन से लगा हुआ एच। ये अगर एच कभी मिल जाए, जैसे ये रिग्नार्ड देखो, अल्कोहल से लगा हुआ एच तो एसिड बेस करके क्या बनाएगा, आर एच। नाइट्रोजन से लगा हुआ एच एसिड बेस करके क्या बनाएगा, आर एच। एसिड से लगा हुआ H acid base, R minus base है ना, वो ले लेगा एच, अल्कोहल फिनॉल से एसिड बेस, एल्काइन से एसिड बेस। तो रिग्नार्ड बेस है, उसमें आप कोई भी एसिडिक एच डाल के हाइड्रोजन ले सकते हो। सोनामैक्स का मतलब क्या? Sulphur, oxygen, nitrogen, active methylene और हेलोजन, इनसे लगा हुआ एच रिग्नार्ड के साथ एसिड बेस करेगा।
लो आ गए हम रणभूमि में और इस रण को हमको जीतना है। ये जो टैंक देख रहे हो दुश्मन के, ये सब टैंक किससे लोडेड है? ये सब एसिडिक हाइड्रोजन से लोडेड है। मैं भी अपनी गन लोड कर लेता हूं। ये देखो, ये वाटर आ रहा है और मैंने यहां से शूट किया रिग्नार्ड को और ये देखो मीथेन बन गया।
एक और फेमस तरीका है फ्रॉम एल्कीन एंड अल्काइन। इसमें आप बस H2 ऐड कर दो, तो अगर अपन यहाँ H2 ऐड करेंगे तो क्या होगा बताओ? मेटल सरफेस के ऊपर H लगाएंगे, H H ऐड हो गया, ये बन गया हमारा एल्कीन। एल्काइन में H2 डालोगे तो पहले एल्कीन बनेगा, फिर क्या बनेगा? एल्केन। ये भी अच्छी रिएक्शन है, ठीक है। ये तो वही एक्सप्लेन किया है मेटल के सरफेस पे ना। एक है रिडक्शन, ये भी बड़ा फेमस है, रेड पी एच आई रिडक्शन। इसमें आपके एनसीईआरटी में एग्जांपल दिया है ग्लूकोज, जैसे ये ग्लूकोज है, कितने कार्बन है? छह कार्बन है ना इसमें। इसमें रेड पी एच आई डालो तो ग्लूकोज क्या करता है? अल्कोहल, एल्डिहाइड, कीटोन, एसिड, इनको एल्केन में बदल देगा, एल्केन में with same number of carbon. कितने कार्बन है इसमें? छह कार्बन। तो जहां जहां अल्कोहल है, एल्डिहाइड है, इन सब का एल्केन बनाएगा। तो इसमें हमारे पास क्या बनेगा बताओ? नॉर्मल हेक्सेन। समझे आप? सेम नंबर ऑफ कार्बन रहेंगे। अगर इसमें एन नंबर ऑफ कार्बन है तो इसमें भी एन नंबर ऑफ कार्बन। ऐसे ही बताओ, ये कीटोन है, इसमें अगर मैं रेड पी एच आई डाल दूंगा तो बताओ व्हाट इज द प्रोडक्ट? ये कीटोन रिड्यूस होके एल्केन। बस आपको जहां पे कीटोन है ना वहां सी एच टू बनाना है, जहां एल्डिहाइड है वहां भी सी एच टू पर सी एच थ्री बनाना है। अल्कोहल, एल्डिहाइड, कीटोन सबको एल्केन में बदल देना है। ये लिखो जरा, देखो नोट्स में लिखो। जैसे अल्कोहल आया ना, अल्कोहल कन्वर्ट इनटू एल्केन, मतलब अल्टीमेटली फाइनल प्रोडक्ट इसका एल्केन है। ऐसे ये कीटोन आया, सीओ की जगह क्या आएगा? सी एच टू। ऐसे ही अच्छा दो और तरीके हैं, बड़े फेमस मेथड है। कीटोन से एल्केन जाना है तो जिंक एचसीएल और इससे डाल सकते हो। इसका नाम क्या है? इसका नाम है क्लिमेंसन रिडक्शन। अगर आप जिंक एचसीएल, जिंक एमलगम एचसीएल डालोगे तो कीटोन का क्या बनेगा? एल्केन, क्लिमेंसन। और दूसरा तरीका क्या है, अगर मैंने इसमें डाला हाइड्रेजीन, जैसे नीचे वाला एग्जांपल है, है ना, ये दे रखा है नीचे, हाइड्रेजीन डाला तो वाटर निकलेगा और फिर आगे रिडक्शन होके एल्केन बनेगा। इसमें भी कीटोन से एल्केन बनेगा, इसका नाम क्या है? वुल्फ किश्नर रिडक्शन। दोनों में फर्क क्या है? वुल्फ किश्नर में प्रोडक्ट कौन से मीडियम में बनता है?
एसिडिक मीडियम में, क्योंकि HCl है क्लेमेंसन में। और वुल्फ किश्नर रिडक्शन में प्रोडक्ट कौन से मीडियम में बनता है? बेसिक मीडियम में। ये ध्यान रखो आप, यानी क्लेमेंसन वुल्फ किश्नर में एल्डिहाइड कीटोन से एल्केन बनेगा, एक बेसिक मीडियम में बनाएगा, एक एसिडिक मीडियम में बनाएगा। चलो ये सेम एसिड का भी रिडक्शन करेंगे एल्केन। एक है R two di alkyl zinc, ये भी आर पे माइनस है, जस्ट लाइक ए रिग्नार्ड, यानी ये क्या है? न्यूक्लियोफाइल, इस पे अटैक हुआ, ये निकल गया। कौन सा मैकेनिज्म हुआ? SN2, ठीक है। एक और एल्केन बनाने का फेमस तरीका है कोरे हाउस सिंथेसिस। ये इतना सारा लिखा है ना, आप सिंपल ऐसे लिखो, पहले आरबीआर में क्या डालते हैं? लिथियम, तो ये बनता है आर एल आई। फिर इसमें सी यू आई डालेंगे तो क्या बनेगा बताओ? R two C U L I. और उसके बाद इसकी रिएक्शन करो हैलाइड के साथ, ये आर वन आर वन कर लेते हैं, तो ये आर वन यहां से निकलेगा और एस एन टू कर देगा। ये बन गया हमारा, इसको बोलते हैं कोरे हाउस सिंथेसिस। तो आप अपने नोट्स में ऐसे लिखो कि पहले आप लिथियम डालो, फिर सी यू आई डालो और फिर हैलाइड डालो, तो एस एन टू होके कोरे हाउस हो जाएगा, ठीक है। दो और फेमस मेथड आप ध्यान रखो एल्केन के, एल्यूमिनियम कार्बाइड। नीट में क्या डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, एल्यूमिनियम कार्बाइड से क्या बनेगा? मीथेन, बेरिलियम कार्बाइड से भी क्या बनेगा? मीथेन। और कार्बन मोनोऑक्साइड के रिडक्शन एच टू निकल हाई से भी मीथेन बनता है। ये इतने फेमस नहीं है जितने ये दोनों है, है ना। कार्बाइड ऐसे ए बी याद रखो, A B aluminium and beryllium carbide give methane. Alkane containing odd number of carbon. चलो एक बात बताओ, एल्केन में बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा, इथेन का ज्यादा होगा या प्रोपेन का ज्यादा होगा? प्रोपेन का ज्यादा होगा ना। एक सीधा कॉन्सेप्ट है, more molecular mass more boiling point. जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ता जाएगा उतना भाई होगा क्या, जितना ज्यादा मॉलिक्यूलर मास होगा ना उतना उन मॉलिक्यूल के बीच में कॉन्टेक्ट एरिया होगा। जैसे ऐसे समझे, एक छोटी सिगरेट है, एक बड़ी सिगरेट है, तो बड़ी सिगरेट के बीच में कॉन्टेक्ट एरिया ज्यादा है तो उसको ज्यादा हमको टेम्परेचर चाहिएगा उनको दोनों को अलग करने के लिए, सेपरेट करने के लिए। तो एक कॉन्सेप्ट तो क्या है, मॉलिक्यूलर मास बढ़ता जाए, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता जाए। तो सिंपल मैं पूछूं आपको कि किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, नॉर्मल हेप्टेन का ज्यादा या नॉर्मल हेक्सेन का? इसमें कितने कार्बन है? सात, इसमें कितने कार्बन है? छह, इसका ज्यादा। ऐसे मैं पूछूं आपको नॉर्मल पेंटेन का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा या प्रोपेन का ज्यादा? पेंटेन का ज्यादा, ठीक है। हाँ, अगर मॉलिक्यूलर मास सेम हो जैसे एक पेंटेन है, एक ब्रांच्ड है। अभी मैंने पहले आपको क्या सिखाया, जिसका मॉलिक्यूलर मास ज्यादा, ज्यादा कार्बन, ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट है ना। लेकिन यहां पे तो कार्बन सेम है, तो फिर हम कैसे करेंगे, एक है लीनियर, एक है स्फेरिकल। बॉइलिंग पॉइंट मतलब क्या, उन दोनों मॉलिक्यूल को अपने को अलग-अलग करना है, फिर वो बाहर आएंगे ना ऐसे, तो अलग-अलग करने के लिए हमको कितनी एनर्जी देनी है वो बॉइलिंग पॉइंट हो गया, ठीक है। तो एक लीनियर है, जैसे ये लीनियर पे लीनियर, सिगरेट है, सिगरेट के ऊपर सिगरेट रखा, बढ़िया कॉन्टैक्ट एरिया एकदम। और एक क्रिकेट बॉल है, बॉल के साथ बॉल टकराओगे तो कॉन्टैक्ट एरिया कम होगा ना, तो किसमें ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, लीनियर में। तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा किसका होगा, linear has more boiling point than branched. ये ध्यान रखो कि जितना लीनियर होगा ना उसका बॉइलिंग पॉइंट उतना ही ज्यादा होगा। जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया आपको, साइक्लोहेक्सेन पे 4 कार्बन लगे हैं, ये कैसे लगे, दोनों का मॉलिक्यूलर मास सेम है, इसमें भी 10 कार्बन है टोटल, इसमें भी 6 और 4 10 कार्बन है, दोनों एल्केन है। तो बताओ किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा, लीनियर का या ब्रांच्ड का? लीनियर का ज्यादा होगा। और ये एग्जाम्पल भी लिखा है, नॉर्मल पेंटेन, आइसोपेंटेन, नियोपेंटेन। ये बात समझ गए? तो दो ही कॉन्सेप्ट है, मॉलिक्यूलर मास ज्यादा, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, और लीनियर का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है ब्रांच से। अच्छा, मेल्टिंग पॉइंट का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, alkane having even number of carbon atom has higher melting point than its next higher homologue. मतलब इसका कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लो 6 और 7 में आ गया तो 6 का बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा। तो ये स्टेटमेंट आप याद रखो कि alkane having even number of carbon atom has higher melting point than next higher homologue. Even का ज्यादा होगा ऑड से, जैसे हेप्ट-, हेक्सेन हेप्टेन आ गया तो हेक्सेन का ज्यादा। एल्केन कैसा होता है, colourless, odourless and tasteless, lighter than water. Water का तो वाटर से लाइटर होगा ना, वाटर में तो वाटर का हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है आपस में, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा उसका भी, ठीक है। Alkane are insoluble in water, like dissolve like. Alkane non polar होते हैं, वाटर पोलर होता है, तो पोलर पोलर में सॉल्युबल होते हैं, नॉन पोलर नॉन पोलर में सॉल्युबल होते हैं। चलो अब हम क्या करेंगे, अब तक मैंने जो पढ़ाया आपको इसको एक बार रिवाइज करो अच्छे से, फिर अब मैं केमिकल रिएक्शन करता हूं, फिर एक क्विक टेस्ट करेंगे, क्विक टेस्ट करेंगे, फिर आपका फुल 4 ऑप्शन वाला टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो आपको अब तक याद है सब तो ठीक, नहीं है तो एक बार जस्ट रिवाइज करो, फिर आगे का वीडियो देखो। चलो अब हम करेंगे रिएक्शन ऑफ एल्केन। एल्केन में एक खास बात है, देखो एल्केन जो होता है ना, इसमें कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या होती है बताओ, sp3। तो इसमें एडिशन नहीं हो सकता। एडिशन कब होता है, जब वहां पे पाई बॉन्ड होते हैं। तो इसमें क्या होगा, एल्केन में क्या होगा, आप H की जगह पे कोई ग्रुप लगा दो, जैसे आपने H हटा के सपोज करो कोई Y लगा दिया, तो बताओ ये कौन सी रिएक्शन हुई। बेसिकली ये क्या हुआ हमारा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन।
तो एल्केन में कौन सी रिएक्शंस होती है बताओ? एल्केन अंडरगो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, ठीक है ना। जैसे अपन कुछ एग्जांपल लेते हैं, मेन रिएक्शन जो एल्केन की है ना, जैसे मैंने आपको मीथेन दिया, तो अगर मैं यहां पे Cl2 and sunlight कर दूं तो आप क्या बनाओगे? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, यही करोगे ना। या आप इसमें concentrated HNO3 and heat कर दो, ये कोई बढ़िया रिएक्शन नहीं है सेकंड वाली, तो आप नाइट्रेशन कर सकते हो। और या फिर आप H2SO4 heat कर दो, तो बेसिकली H हटके क्या आ रहे हैं, ग्रुप आ रहे हैं। तो एल्केन कौन सी रिएक्शन फेवर करता है? एल्केन फेवर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, ठीक है ना। चलो अब मैं आपको थोड़ा सा इन रिएक्शंस के बारे में थोड़ा सा डिटेल बताता हूं, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। पहला, अभी मैंने आपको क्या बताया, एल्केन अंडरगो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यानी H की जगह पे X आ जाएगा सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। और किसका रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा होता है? F2 Cl2 Br2 I2, है ना, on the basis of bond energy. Next ये देखो, हाँ अब एक और चीज है, अगर मीथेन में Cl2 and sunlight करेंगे तो ये CH3Cl बनेगा। अगेन Cl2 sunlight करेंगे तो एक H की जगह और Cl, फिर अगेन करेंगे तो एक और Cl, अगेन करेंगे तो एक और Cl। यानी मैं इसको ऐसे भी पूछ सकता हूं कि अगर मीथेन में Cl2 एक्सेस में डाल दें तो बताओ what is the final product, तो सीधा ये बन जाएगा CCl4। ये बात समझ में आ गई? अच्छा ये लिखा भी है देखो, मीथेन एक्सेस में डाल दिया Cl2 तो क्या बनेगा हमारा CCl4 बन जाएगा। और डार्क में करेंगे तो क्या रिएक्शन होगा बताओ? In dark no reaction, because initiation नहीं होगा उसका, है ना। ये एल्केन की मेन इंपॉर्टेंट रिएक्शन यही है। अब इसका मैकेनिज्म का ब्रीफ में देख लेते हैं। पहले Cl2 सनलाइट से क्या बनता है, Cl डॉट, है ना। हम क्या करते हैं, Cl2 के ऊपर एक फोटोन का स्ट्राइक करते हैं, तो ये क्या बनता है हमारा ट्वाइस ऑफ Cl डॉट। अब ये Cl डॉट क्या करेगा, चेन प्रोपोगेशन, मतलब बार बार रिपीट होगा। H लेगा तो बनेगा CH3 डॉट, CH3 डॉट Cl2 से रिएक्ट करके CH3Cl बनेगा। अब ये Cl डॉट रीजनरेट हो गया ना, ये यहाँ पे रीजनरेट हो गया। अब ये प्रोसेस बार बार चलता रहेगा, तो उसको बोलेंगे प्रोपोगेशन। फिर टर्मिनेशन क्या होता है कि जो जो रेडिकल्स यहां बन रहे हैं ना, अगर वो डायमराइज कर गए तो टर्मिनेशन। जैसे यहां रेडिकल CH3 बना, अगर ये डायमराइज कर गया टर्मिनेशन। यहां रेडिकल Cl बना, अगर ये डायमराइज करके खत्म हो गया तो ये टर्मिनेशन। अगर ये दोनों आपस में रिएक्ट करके खत्म हो गए तो टर्मिनेशन। तो टर्मिनेशन स्टेप मतलब जो प्रोपोगेशन में बन रहे हैं अगर वो डायमराइज होकर खत्म हो जाते हैं तो उनको टर्मिनेशन स्टेप में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। इसको आगे बढ़ने के पहले एक छोटा सा कुछ एग्जाम्पल लिखो। जैसे मैं बोलूं कि इथेन Cl two sunlight, तो दिस प्लस एच बनाओगे, है ना। कौन सी रिएक्शन हो रही है ये? Free radical substitution. Cyclohexane Cl two sunlight, तो भी आप Cl लगाओगे। कौन सी रिएक्शन हो रही है? Free radical substitution. Neopentane Cl two sunlight, कौन सी रिएक्शन हो रही है? Free radical substitution. ये सब कौन सी रिएक्शन है? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। चलो, हाँ, आयोडीनेशन में खास बात होती है कि अगर हम आयोडीनेशन करते हैं ना तो ये एच आई सी आई के बॉन्ड काफी वीक होते हैं, ये एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, तो फिर से एच अटैक करेगा, आई निकल जाएगा, बैकवर्ड हो जाएगी रिएक्शन। तो आयोडीनेशन में because of weaker bond of carbon iodine ये रिएक्शन बैकवर्ड हो जाती है, पीछे चली जाती है। तो इसको आगे ले जाने के लिए क्या करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डालते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एच आई का आई टू बना देगा और रिएक्शन को फॉरवर्ड कर देगा। यानी आप ऐसे समझो कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यहां से एच आई को निकाल देगा, अगर उसने एच आई को निकाल दिया मतलब हमारी रिएक्शन कैसे हो गई, फॉरवर्ड हो गई। ये सिर्फ आयोडीनेशन में करना पड़ता है। चलो, अभी मैंने आपको नाइट्रेशन बताया था कि अगर आप एल्केन में एच एन ओ थ्री डालोगे तो क्या होगा, नाइट्रेशन होगा, और एच की जगह पे क्या आएगा, एन ओ टू। तो मेजर टू डिग्री वाला बनेगा, माइनर वन डिग्री वाला बनेगा। पूछे क्या क्या बन रहे हैं, तो लोअर एल्केन्स भी बनते हैं, यानी अगर इसमें तीन कार्बन है तो दो वाला भी बनेगा, अगर इसमें तीन कार्बन है इसमें एक वाला भी बनेगा। तो मेन प्रोडक्ट बनेगा टू डिग्री, वन डिग्री, फिर बाकी लोअर एल्केन भी बनेंगे। एच टू एस ओ फोर डालोगे तो ये वाटर निकल के क्या बन जाएगा, एच की जगह पे एस ओ थ्री एच। अच्छा, एक और रिएक्शन है रीड रिएक्शन। S O two C L two वगैरह डालते हैं ना, S O two C L two sunlight, तो ये भी एच की जगह क्या लगेगा, sulphonyl chloride, it is known as Reed reaction. इस ये जो सल्फोनिल क्लोराइड में NaOH डालते हैं तो ये बनता है सोडियम अल्काइल सल्फोनेट। ये कहाँ यूज होता है, डिटर्जेंट। तो ये रीड रिएक्शन में जो हमने बनाया है ना, इसका एप्लीकेशन क्या है, it is use in detergent. तो रीड में दो बात याद रखो, एक तो फ्री रेडिकल सनलाइट के प्रेजेंस में होगी, दूसरा डिटर्जेंट बनाता है। ये एक जनरल इक्वेशन है कंबसन ऑफ हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन के कंबसन की एक जनरल इक्वेशन है। अब कई तरीके से याद रख सकते हो, C N H two N plus two give three N plus one O two, इतना ओ टू चाहिए एक एल्केन को कंबसन के लिए, हमारे पास इतना ओ टू चाहिए, एन सी ओ टू बनेगा और इतना वाटर बनेगा, ठीक है ना।
अच्छा, एक ये चीज, एक और रिएक्शन है, ये आपके नीट के हिसाब से आप इसको याद रखो। लीनियर एल्केन है ना, अगर आप लीनियर एल्केन को हीट करोगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा बताओ? Branched alkane. एक्चुअल में एक कॉन्सेप्ट होता है कि branch alkane are thermodynamically more stable. एक कोई भी एल्केन लीनियर हो और एक ब्रांचिंग हो, वो ज्यादा स्टेबल है। ऐसे समझो कि जैसे एक चाटा है और एक घुसा है, तो घुसा जो होगा ना, ऐसे compact structure, that is more stable in compare to linear. तो ये हमारा लीनियर है, ऐसे समझ लो चाटे टाइप है ना, ये तो चाटा है और ये एक घुसा है। तो जितना भी आप लीनियर को हीट करोगे ना, ब्रांच में कन्वर्ट होगा। कॉन्सेप्ट क्या है? Branched alkane are thermodynamically more stable. जितनी ब्रांच होती है ना एल्केन में, वो थर्मोडायनेमिकली ज्यादा स्टेबल होते हैं, इसलिए आप लीनियर को हीट करोगे वो ब्रांच में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये एक एग्जांपल आप ध्यान रखो इसका। ये सेम है, linear alkane convert into branched. अच्छा, ये इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें हम एल्केन से एरोमेटिक जा रहे हैं, यानी नॉर्मल हेक्सेन में अगर अपन C R two O three L two डालेंगे क्या बनेगा? बेंजीन, साथ में एच टू निकल जाएगा। छह, इसमें कार्बन कितने हैं? सिक्स कार्बन। बेंजीन में कार्बन कितने हैं? Six carbon. अगर आपने सेवन कार्बन लिए तो ये क्या बनाएगा? सेवन कार्बन का टॉलिन बना लेगा। यानी जितने कार्बन है ना उसमें से उतने का वो एरोमेटिक बनाएगा, बाकी को वो एच टू गैस इवॉल्व कर लेगा in presence of C R two O three L two O three. तो आप बता सकते हो कि अगर मैं नॉर्मल ऑक्टेन कर रूं ये प्रोसेस, ये बुलेट पॉइंट में लिखो C R two O three A L two O three heat, what is the product, इससे क्या बनेगा? नॉर्मल ऑक्टेन में कितने कार्बन होते हैं? आठ, है ना, तो इसमें टोटल कार्बन है आठ। तो आप ये प्रोसेस करोगे तो ये बेंजीन बन जाएगा, पीछे कितना कार्बन बच गए? दो। तो या तो बना सकते हो इथाइल बेंजीन या बना सकते हो ऑर्थोजाइलिन। दो कार्बन बचे हैं ना, तो मैं उनको वन थ्री पे लगा दूँगा, वन टू पे लगा दूँगा, वन फोर पे लगा दूँगा, या ये जाइलिन। कितने प्रोडक्ट बन गए भाई? Four products. ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, aliphatic convert into aromatic molecule, ठीक है। हाँ, अगर आप प्रोपेन को हीट करते हो तो प्रोपीन बना लेगा, मतलब बेसिकली डीहाइड्रोजनेशन भी हो रहा है। मैं इसमें यह भी कह सकता हूं एच टू निकल रहा है ना, तो इसको मैं क्या बोल सकता हूं, डी हाइड्रोजनेशन। ऐसे ही देखो यहां पे भी हो रहा है, ये एच टू निकल रहा है ना, इट इज ए डीहाइड्रोजनेशन, ठीक है। लेकिन मेन एग्जांपल क्या है, नॉर्मल हेक्सेन से बेंजीन बना सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो सारी रिएक्शन का मैंने एक ब्रीफ आपको रिवीजन करा दिया। पहले करेंगे क्विक टेस्ट, है ना, और उसके बाद फिर एक लंबा टेस्ट करेंगे, ठीक है, ओके।
अच्छा, ये कुछ और पॉइंट्स हैं। मीथेन को मार्स गैस भी बोलते हैं। सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? Compressed natural gas. Composition of propane, butane, higher alkane. LPG को क्या बोलते हैं? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और किचन गैस और डोमेस्टिक गैस। और यूज मिक्सचर किसका होता है? प्रोपेन का, liquid propane, liquid butane, other liquid paraffins यानी एल्केन्स का। तो ये फेमस है सीएनजी। पहले एलपीजी घरों में यूज होता है, एलपीजी हमारा। पहले मैं आपको एक छोटा टेस्ट करवाता हूं, फिर अपन फुल टेस्ट पे आते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्विक टेस्ट। जो मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई है ना, उस थ्योरी के बेस पे आपको ये पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ज्यादातर क्वेश्चन आपके करेक्ट होने चाहिए। अगर आपको वापस रिवाइज करना है रिवाइज कर लो, ठीक है। एक बार देख लो अच्छे से, दो दो ऑप्शंस होंगे, एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। वीडियो पॉज करके चारों ऑप्शन देख लो, फिर आंसर देखना। देखो पहले में क्या है, in soda lime process number of carbon increases या डिक्रीजेस। सोडा लाइम में नंबर ऑफ कार्बन इंक्रीज होते हैं या डिक्रीज होते हैं? तो क्या करेक्ट आंसर है बताओ? डिक्रीजेस, क्योंकि CO2 निकल जाता है ना उसमें से। In Kolbe electrolysis of this salt product is, अगर हम इसका कॉल्बे इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे तो क्या होगा, यहां से CO2 हटके ये रेडिकल बनेगा, फिर ये डायमराइज करेगा, तो ये बनेगा ना product. In Kolbe electrolysis gas evolve at anode is, anode पे कौन सा गैस इवॉल्व होता है? CO2। In Kolbe electrolysis gas evolve at cathode is, cathode पे क्या होता है बताओ? H2, याद है ना आपको? Next, in Kolbe electrolysis pH reaction का इंक्रीज होता है डिक्रीज? इंक्रीज, क्योंकि वहां क्या बनता है? NaOH। In Wurtz reaction we can not prepare, Wurtz में हम क्या नहीं बना सकते? मीथेन, क्योंकि वो डायमराइजेशन करता है ना, सबसे इथेन बनेगा। दो, when two halide undergo Wurtz reaction, दो हैलाइड अगर वुर्ट्स रिएक्शन में जाएंगे तो कितने प्रोडक्ट बनेंगे? तीन। डिस्कस किया था ना हमने, R one B R, R two B R, तो तीन प्रोडक्ट बन जाएंगे। In Wurtz reaction which alkane obtain in high yield, कौन सा एल्केन हाई यील्ड में बनेगा? Linear alkane having even carbon या linear alkane having odd carbon? Even वाला। क्यों? क्योंकि वो एक ही हैलाइड से बनता है, एक में से एक बनेगा, ये तीन में से एक बनेगा, है ना। In which reaction solvent used is, in Wurtz reaction solvent used is, कौन सा यूज करते हैं? ड्राई ईथर, वाटर यूज नहीं करोगे, वाटर डालोगे तो सोडियम से H2 गैस इवॉल्व हो जाएगी।
रिग्नार्ड और वाटर की क्या रिएक्शन होगी? रिग्नार्ड इज बेस, वाटर के साथ एसिड बेस होके क्या बनाएगा? एल्केन। थायोल के साथ भी क्या रिएक्शन होगी? Acid base. एच एक्स के साथ भी क्या होगी? Acid base. वो मेरा एनिमेशन देखा था ना, टैंक वाला अभी वाला, जिसमें उड़ा दिया मैंने रिग्नार्ड को यूज करते हुए। चलो थर्ड बताओ, कीटोन से एल्केन कैसे जाओगे? कीटोन से एल्केन कैसे जाएँगे? क्लिमेंसन से, वुल्फ किश्नर से, या रेड पी एच आई से, या ऑल? ऑल, तीनों से जा सकते हैं ना। क्लिमेंसन भी कीटोन का एल्केन बनाता है, वुल्फ किश्नर भी कीटोन का एल्केन बनाता है, रेड पी भी कीटोन का एल्केन बनाता है, और same number of carbon. Clemmensen reduction product obtained is, Clemmensen में कौन सा प्रोडक्ट बना? एसिडिक मीडियम में बनता है प्रोडक्ट या बेसिक में? एसिडिक में, क्योंकि क्लेमेंसन में एचसीएल यूज होता है ना। और बेसिक आंसर कब आता है? Wolff Kishner reduction. Methyl bromide से मीथेन बनाना है, बीआर की जगह एस, तो क्या यूज करेंगे? Metal acid. और नॉर्मल हेक्सेन में C R two O three, L two O three डालेंगे तो इंपॉर्टेंट रिएक्शन नहीं है। नॉर्मल हेक्सेन को साइक्लाइजेशन करके बेंजीन बनाएगा ना। टॉलिन कब बनता है? टॉलिन ये कब बनेगा? जब यहां पे क्या होना चाहिए? Heptane. Methane C L two sunlight में करेंगे ना रिएक्शन, ये तो सनलाइट में होगी। ये कौन सी रिएक्शन है? Methane C L two methyl chloride, इसको क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन या free radical substitution reaction? Electrophilic substitution या फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन बताओ, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन। और अगर 18 वालों को डार्क में करेंगे तो क्या होगा? No reaction. 19 नॉर्मल ब्यूटेन को हीट करोगे तो क्या होगा? इट कन्वर्ट इनटू ब्रांच्ड। ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें अगर 4 कार्बन है तो यहां भी 4 ही कार्बन होने चाहिए, इसमें तो 5 कार्बन आ गया ना, कार्बन बढ़ नहीं सकता। H N O three heat करोगे तो क्या होगा? 2 डिग्री वाला डोमिनेटिंग होगा। B R two sunlight, B R two हमेशा according to stability of free radical करता है। एक प्रिंसिपल होता है रिएक्टिविटी सेलेक्टिविटी प्रिंसिपल, है ना, उससे होता है ये। तो इसको आप सीधे लैंग्वेज में ये समझो कि बी आर टू की रिएक्शन हमेशा स्टेबल रेडिकल से होगी। तो इसका मतलब ये क्या है? 3 डिग्री है, ये क्या है? 1 डिग्री है। तो अगर हम रिएक्शन करेंगे यहाँ 3 डिग्री रेडिकल, 1 डिग्री रेडिकल, ये ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब मोर अल्फा है, ये वाला मेजर बनेगा। तो बी आर टू में कौन मेजर बनेगा? स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्विक टेस्ट। अब नेक्स्ट टेस्ट कौन सा होगा? अब मैं आपको 4 ऑप्शन वाला एक क्वेश्चन करवाऊंगा। ठीक है, तो बढ़े फिर आगे, और इसमें 21 में से कितने करेक्ट हुए वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना कि आउट ऑफ 21 आपने कितने करेक्ट किए।